कई बार मैंने देखा है कि हम पेड़ पौधे तो लगा लेते हैं, लेकिन उसमें ग्रोथ ही नहीं होती है। हम जब नर्सरी से पौधा खरीद कर लाते हैं, उस समय जितनी ग्रोथ होती है या जितनी कलियाँ बनी होती हैं नर्सरी पर, बस उतनी ही कलियाँ खिल करके हमारा पौधा बिल्कुल शांत गमले में पड़ा रहता है। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने पौधे को जल्दी घना बड़ा कैसे कर सकते हैं, किस तरीके से आपके पौधे की पत्तियाँ बिल्कुल नहीं जलेंगी और पौधा जो है बिल्कुल स्वस्थ रहेगा। यदि आपके तुलसी का पौधा सूख रहा है गर्मियों में या कड़ी पत्ता घना नहीं हो रहा है तो इन सभी पौधों को आप ये फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। कई लोगों की क्वेरी है कि हमारे सदाबहार की पत्तियाँ बिल्कुल पीली हो रही हैं, क्रोटोन की पत्तियाँ पीली हो रही हैं, या फिर फर्न का कोई पौधा आपके पास है जो कि बहुत हार्डी होता है लेकिन गर्मियों में उसकी ग्रोथ नहीं हो रही है, तो आप इस फर्टिलाइज़र को उन सभी प्लांट्स को दे सकते हैं। ये 100% फ्री का फर्टिलाइज़र है जो आप सभी अपने घर में तैयार कर सकते हैं, लेकिन इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा और बहुत ही जल्दी देखने को मिलता है। देखिए, जितने भी फर्न के पौधे हैं या सिंगोनियम है या मनी प्लांट है, इन पौधों को नाइट्रोजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। उचित खाद पानी के साथ-साथ सही लोकेशन का भी गर्मियों में ध्यान रखना ज़रूरी होता है। इन पौधों को ज़्यादा धूप में रखने से इसकी पत्तियां ख़राब हो जाती हैं। जैसे ये देखिए, मेरे एक फर्न का पौधा है, काफ़ी पुराना ये पौधा है, इसको मैंने डिवाइड करके लगाया है और देखिए ये सूख ही गया था ऑलमोस्ट, लेकिन इसमें मैं उचित खाद पानी डालती रही और अब नए नए शूट्स आने लगे हैं। तो ये जो फर्न का पौधा है ये हार्डी प्लांट होता है। ये यदि आपको लग रहा है कि मर रहा है आपके गमले में, आपको कोई छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप घरेलू खाद दीजिए और इसे थोड़ी शेड में रख दीजिए। ऐसा आप अपने सभी पौधे के साथ कर सकते हैं। यदि आपके पास सिंगोनियम है, मनी प्लांट है और उसकी पत्तियां जल रही हैं, टिप जल रहा है, तो वो गर्मी की वजह से हो रहा है। यदि आपके यहाँ बारिश हो रही है, जैसे आज हमारे यहाँ बहुत ही ज़्यादा बारिश हुई है सुबह, तो बारिश के पानी में अपने सभी पौधों को ओपन में ज़रूर रखें, इससे पौधे स्वस्थ होते हैं। बारिश के पानी में बहुत सारे ऐसे मिनरल्स और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो आपके पौधे को एक ही बरसात में, एक ही बारिश में स्वस्थ बना देते हैं। देखिए, ये क्रोटोन का पौधा है, काफ़ी स्वस्थ चल रहा है और जिन लोग के की क्वेरी थी कि उनके क्रोटोन की पत्तियां गिर रही हैं, तो इस फर्टिलाइज़र को आप दीजिए, आपके क्रोटोन में बहुत ही अच्छी ग्रोथ होने लगेगी। आपके वो पौधे जो पीले पड़ रहे हैं उन्हें आप पहली बार ट्रिम कर दीजिए, सॉफ्ट ट्रिमिंग कर दीजिए उन पौधों को। जितने भी पत्तियों वाले पौधे हैं या फूलों वाले पौधे हैं, उनकी मिट्टी को मॉइस्ट बनाकर रखिए। मिट्टी बहुत ज़्यादा ड्राई ना हो, वरना इसका सीधा स्ट्रेस आपके पौधे पर पड़ता है।
अपने पौधे को सुबह शाम मिस्टिंग करते हुए पानी डालिए। देखिए, ये मेरे स्पाइडर प्लांट का पौधा है और इसमें ग्रोथ कितनी अच्छी हो रही है, नए शूट्स निकल रहे हैं। लेकिन लक, रखा कैसे है इसे ये भी देख लीजिए। जहाँ रखा है गमले से आधी ढकी हुई है। इसी तरीके से ये मोर पंखी का पौधा भी रखा है। तो मुझे लग रहा है जो लोग ये कमेंट कर रहे हैं कि हमारा पौधा नहीं ग्रो कर रहा है, वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा धूप में पड़ा है या लोकेशन सही नहीं है। देखिए, ये जो मेरे हाथ में आपको दिख रहा है ये है तोरी के छिलके। तोरी ऐसी सब्ज़ी है जो मुझे लगता है इंडिया में सभी जगह पाई जाती है और सब लोग खाते हैं, नाम अलग ज़रूर हो सकता है। तो तोरी को यूज़ करने के बाद यदि आप उसके छिलके को 24 घंटे पानी में भिगो देते हैं और फिर उसके पानी को यूज़ करते हैं तो इससे आपके पौधे की ग्रोथ बहुत ही अच्छी हो जाएगी और आपके पौधे की इम्यूनिटी सिस्टम भी बहुत अच्छी हो जाएगी। इस फर्टिलाइज़र को आप अपने तुलसी के पौधे में भी दे सकते हैं। तोरई के छिलके के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, कमाल की इम्यूनिटी होती है। मैंने हमेशा यूज़ किया है और देखा है कि इससे हमारे पौधे बहुत स्वस्थ होते हैं। देखिए, मेरे तुलसी का पौधा पिछले तीन चार सालों से इसी गमले में लगा हुआ है और आप देख लीजिए जहाँ जहाँ से कट किया है वहाँ से नई पत्तियाँ निकली हैं और डंडी कितनी मोटी निकल करके आई है। तो यदि हम नाइट्रोजन युक्त फ्री की खाद जो घर में मैं आपको बताती रहती हूँ, ये यदि यूज़ करते हैं तो पौधे की स्ट्रेंथ, मजबूती हमेशा अच्छी बनी रहती है। आपको पता है तोरी के छिलके में विटामिन्स, प्रोटीन, फाइबर और मिनरल्स पाए जाते हैं जो आपके पौधे की कई समस्याओं को दूर करते हैं। अब छिलके कितने, जितने आपके किचन से निकल जाएं, और पानी कितना डालना है, पानी अकॉर्डिंगली आप डाल लीजिए, एक लीटर दो लीटर। यदि तीन चार घंटे पहले आपने भिगोया है तो आप फ्रेश ही इस पानी को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पानी 24 घंटे पुराना है तो जैसे मैं हमेशा बताती हूँ, इसमें अपने अकॉर्डिंग नॉर्मल वाटर मिला लीजिए और मिला करके अपने सभी प्लांट्स को दे दीजिए। इसी से वाटरिंग कर दीजिए, इसमें क्वांटिटी का कोई वो नहीं है कि कितना देना है। आप जितनी आपके गमले की रिक्वायरमेंट है उतनी दे दीजिए और इसे आप रिपीट वीक में, मंथ में जब चाहें कर सकते हैं। जब भी आपके पास छिलके अवेलेबल हैं इसका पानी बनाइए और अपने सभी पौधों को दे दीजिए। आप देखिए आपके पौधे कितने स्वस्थ होते हैं। इसमें वो पोषक तत्व हैं जो शायद आपको आपके केमिकल फर्टिलाइज़र से भी ना मिले, लेकिन नाइट्रोजन इतनी ज़्यादा मात्रा में मिल जाएगी कि आपके पौधे लश ग्रीन हो जाएंगे। मनी प्लांट, फर्न का कोई पौधा है, क्रोटोन है या पीस लिली है, ऐसे जितने इंडोर प्लांट हैं सबको आप देकर देखिए। मुझे उम्मीद है कि 100% आपको रिज़ल्ट मिलेगा। मैं इन्हीं चीज़ों का हमेशा सहारा लेती हूँ जिससे कि हमारे पौधे स्वस्थ नज़र आते हैं। यदि पौधों की पत्तियों का टिप जल रहा है तो आप इससे स्प्रे भी कर सकते हैं।
अब इसको करना क्या है, एक बार यूज़ कर लिया, दोबारा पानी डालकर रख दीजिए। जब दो तीन बार यूज़ कर लीजिए तो कोई नया पौधा लगा रहे हैं तो इसके छिलके को गमले में नीचे बिछा दीजिए। अब कई लोग कहेंगे कि इससे सड़ने लगेगा, कीड़े लग जाएँगे। ये वो कीड़े नहीं है कि इससे आपका पौधा ख़राब हो जाएगा, इससे वर्मीज़ होते हैं। वो वर्मीज़ जिससे वर्मी कंपोस्ट बनती है और आपके गमले में वर्मीज़ का होना बहुत ज़रूरी है। तो हमेशा ऐसे वातावरण फ्रेंडली फर्टिलाइज़र का सहारा लीजिए जो आपके पौधे में कुछ ना कुछ वर्मीज़ को ज़रूर फ़ायदा पहुंचाए। इससे पौधे की ग्रोथ अच्छी होगी, जेड प्लांट की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी। मुझे उम्मीद है जानकारी अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।